एलो फ्रेंड्स मेरा नाम मनोज है और आज हम बात करेंगे HTML के बारे यह मेरी पहले वीडियो है सीरीज में और यह सीरीज कम्प्लीटली HTML की ट्रेइनिंग पर रहेगी हिंदी में तो आएए जानते हैं कि HTML क्या है आप कह सकते हैं कि HTML एक कंप्यूटर प्रवाइमिंग लैंग्वेज है जिसका यूजम वैप पेज़स को ड्रेजाइन करने में करते हैं तो यह तो बात हुई HTML की डेफिनेशन की आए जानते हैं कि HTML का यूजम कैसे करते हैं तो उसके लिए मैंने पूरी वीडियो सीरीज नाके रखे हुई है तो आएए देखते हैं कि हमारे सीरीज में क्या-क्या है तो सबसे पहले हमें सीरीज में देखेंगे HTML का इंट्रोडक्शन अभी जो मैं आपके लिए बता रहा हूँ यह सब HTML के इंट्रोडक्शन में आता है कि और उसके बाद हम देखेंगे टेक्स्ट एडिटर for HTML, HTML के लिए कौन-कौन से टेक्स्ट एडिटर यूज होते हैं कैसे हम एक सिंपल डॉकुमेंट को HTML में कनवर्ट करते हैं और फिर हम पढ़ेंगे HTML टेक्स के बारे में HTML लिंक्स के बारे में HTML टेक्स बिसिकली टू टैप्स के होते हैं एक होता है singular या unpaired tag और दूसरा होता है pair tag और फिर हम पढ़ेंगे HTML लिंक्स के बारे में उसके बाद हम देखेंगे text formatting की HTML के webpage के जो text रहता है उसको हम कैसे formatting दे सकते हैं उसके बाद हम पढ़ेंगे list के बारे में list basically कितने type की होती है और उनका use हम कैसे अपने webpage में करते हैं यह हम पढ़ेंगे HTML list में और उसके बाद हम पढ़ेंगे HTML tables की HTML tables क्या होती है और कैसे हम HTML tables को बनाते हैं अपने website के लिए उसके बाद हम पढ़ेंगे HTML audio video कैसे हम अपने किसी audio file या video file को अपने web page में insert कराते हैं और उसको online प्ले कराते हैं उसके बाद हम पढ़ेंगे HTML forms के बारे में HTML forms एक बहुत ही important topic है after that हम पढ़ेंगे HTML meta text के बारे में meta text actually search engine के लिए होते हैं जो आप उसमें अपने meta tag में description keywords वगरा देते हैं जो जिसके थूरू search engine आपके website के page को index करता है और search engine को देता है आगे हम बात करेंगे HTML more queue के बारे में HTML iframe के बारे में HTML framesets के बारे में जब आपको इतना सब knowledge हो जाएगा सब पढ़ देंगे आप तो उसके बाद हम एक website design करेंगे HTML में और हो सकता है इस website में CSS का भी यूज करें क्योंकि simply HTML website तो बहुत ज़्यादा attractive नहीं लगेगी इसलिए हो सकता है CSS का यूज करें चलिए यह तो हुआ HTML का introduction मिलते हैं next video में और बात करते हैं HTML text editors के बाद में अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और अगर आप चाहते हैं कि आपके पास अपडेट आते रहें इस हवाले से कि कौन सा नय वीडियो आया है तो आप हमाई चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं next video में see you bye